Hello everyone, welcome back to this channel. तो cesarean delivery ke baad scar हमेशा टाइट लगता है या स्कार में थोड़े lumps लगते हैं, दाने हो गए हैं लेफ़्ट साइड या राइट साइड, या बहुत रेड हो गया है, या थोड़ा पूरा जो स्कार है वो फूला हुआ सा है। तो अगर आप भी ये सब प्रॉब्लम फेस कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए है। तो इसमें कुछ रीज़न होते हैं जिसकी वजह से आपका स्कार फूला हुआ लगता है या थोड़े आपको दाने फील होते हैं। तो फर्स्ट नंबर पे है जो बहुत ही कॉमन है और लॉजिकल है। जब स्कार लगता है हमारी बॉडी में कोई, जैसे वो जो सिजेरियन स्कार होता है बहुत डीप होता है, तो उसको हील करने के लिए हमारी बॉडी एक प्रोटीन प्रोड्यूस करती है Collegen. Collegen स्किन को रिपेयर करता है, स्किन सेल को रिपेयर करता है और जो टिश्यू डैमेज हो गए उनको रिपेयर करता है। तो उस टाइम पे हमारी बॉडी उस वाउंड को हील करने में लगी होती है, तो वहाँ पे Collegen ज़्यादा प्रोड्यूस होने लगता है और ब्लड फ्लो वहाँ इंक्रीज़ हो जाता है। तो वो उस इंक्रीज ब्लड फ्लो की वजह से हमारा जो स्कार है हमें स्टार्टिंग के टू थ्री मंथ्स में फूला हुआ लगता है, रेड लगता है और थोड़ा थिक लगता है। जहाँ जहाँ टिश्यू डैमेज होते हैं वहाँ Collegen build up होने लगता है, तो वहाँ कहीं कहीं आपको lumps फील होते हैं स्टार्टिंग के टू थ्री मंथ्स में। टाइम के साथ जैसे जैसे वाउंड हील होता है Collegen build up नॉर्मल होने लगता है और जो ब्लड फ्लो है वो डिक्रीज़ हो जाता है। उसके बाद स्कार आपको थोड़ा स्मूथ फील होता है, थोड़ा इतना टाइट नहीं लगता है, फूला हुआ नहीं लगता है और उसका कलर थोड़ा लाइट हो जाता है। ये बहुत ही कॉमन है, ये सब में होता है, क्योंकि सिर्फ वही नहीं, हमारी बॉडी में अगर कहीं भी स्कार है, कहीं चोट लगी है, तो वहाँ Collegen ज़्यादा बनने लगता है, वहाँ स्किन को रिपेयर करने के लिए, टिश्यू को रिपेयर करने के लिए। लेकिन कुछ पेशेंट में होता है, कुछ लेडीज़ में होता है कि बॉडी ज़्यादा Collegen प्रोड्यूस करती है तो वो वहीं पे रह जाता है, जो हमें हमेशा lumps की तरह फील होता है या कहीं कहीं से स्कार हमें फूला हुआ लगता है। और सेकंड रीज़न हम बात करते हैं कि जब आपका स्कार आपको रेड फूला हुआ लगता है या कहीं lumps लगते हैं, उसका रीज़न हो सकता है कि आपका स्कार हाइपरट्रॉफिक है। हाइपरट्रॉफिक का मतलब होता है कि आपकी बॉडी स्कार टिश्यू ज़्यादा बना रही है। उस वजह से क्या होता है, जो टिश्यू वहाँ पे जो ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहे हैं वो lumps की तरह, मतलब एक मास सा आपको लगता है कि वहाँ रह जाता है। ये हार्मलेस होता है, इसमें आपको पेन नहीं होता है बिल्कुल, बस ये होता है कि कहीं कहीं आपको अपने स्कार पे lumps लगते हैं, थोड़े थोड़े दाने लगते हैं जो सॉफ्ट होते हैं। ये वैसे हार्मलेस होता है, बट आपको देखने में या टच करने में आपको थोड़ा सा इरिटेट आपको फील होता है कि नॉर्मल नहीं फील होता है कि वहाँ थोड़े lumps हैं या थोड़ा सा फूला हुआ सा लगता है, बट ये हार्मलेस है जब तक आपको इसमें कोई पेन नहीं है। अगर आपको पेन है तब आपको डॉक्टर को कंसल्ट करना है, उसका रीज़न हम आगे नेक्स्ट पॉइंट में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट इसमें आता है endometriosis. Endometriosis यानी कि यूट्रस की एक लाइनिंग होती है, जैसे मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है ना, जो पीरियड साइकिल होता है, उसमें पूरे महीने में क्या होता है, यूट्रस के अंदर एक लाइनिंग प्रिपेयर होती है endometrium, जिसको endometrium कहते हैं। ये लाइनिंग एक फिक्स पीरियड में जब कंसीव नहीं होती है प्रेगनेंसी, तो आपको मंथली एक पीरियड आता है, वो लाइनिंग शेड ऑफ होती है, वही पीरियड के रूप में बाहर निकलती है। लेकिन जब वो लाइनिंग जो यूट्रस के अंदर बननी चाहिए वो यूट्रस के बाहर कहीं बनने लगती है, तो उसको endometriosis कहते हैं।
तो जब सिजेरियन स्कार के आसपास वो लाइनिंग डेवलप होने लगती है, यानी कि यूट्रस से बाहर आने लगती है, तो उसको endometriosis कहते हैं। ये आपको lumps फील होते हैं अपने स्कार के ऊपर। और ये क्या होता है lumps, जैसे जैसे आपका साइकिल यानी कि आपकी पीरियड डेट पास आने लगती है, पीरियड का टाइम आपका पास आने लगता है, तब आपको ये थोड़े ज़्यादा फील होते हैं और इसमें बहुत पेन होता है। पेन आपको ऐसा नहीं कि पूरा महीना रहता है, आपके पीरियड के आसपास आपको इसमें ज़्यादा पेन होता है और आपको इतना भी पेन होता है कि आप सिर्फ एक उंगली से अगर आप टच करते हो तब भी इसमें पेन होता है। तो ये थोड़ा रिस्की होता है। इसमें क्या होता है कि साइज़ के अकॉर्डिंग आपका ट्रीटमेंट किया जाता है। अगर आपको लग रहा है कि lumps आपकी स्कार के ऊपर आपको lumps दिखाई दे रहे हैं, जिनका साइज़ छोटा या एक सेंटीमीटर तक या उससे बड़ा भी हो सकता है और आपको हाथ लगाने पे पेन होता है, आपके पीरियड के आसपास आपको ज़्यादा पेन होता है, ये एक दो आपके स्कार के आसपास हो सकते हैं और स्कार के आसपास आपको रेडनेस रहती है और आसपास आपको पेन होता है, तो ये एक सिम्टम हो सकता है endometriosis का। इसका जो मेन सिम्टम है वो यही होता है कि अगर वहाँ पे कोई lumps बन रहे हैं और आपको उसको टच करने में पेन हो रहा है और पीरियड के आसपास आपको ज़्यादा पेन होता है, क्योंकि पीरियड के आसपास ये लाइन ज़्यादा बनने लगती है यूट्रस में और उसके बाद पीरियड के टाइम पे ये लाइन शेड ऑफ होती है और पीरियड के रूप में बाहर आती है, तब आपको इसमें थोड़ा थोड़ा आपको कभी लगता है कि स्कार में किसी किसी के ब्लड आने लगता है या आपको उस टाइम पे स्कार आपका ज़्यादा रेड हो जाता है, तो ये endometriosis हो सकता है। इसके लिए आपको मेडिकल एडवाइस की ज़रूरत है और आपको डॉक्टर को दिखाना है। और इसका ट्रीटमेंट अगर ये छोटा है साइज़ में तो दवाइयों से भी ट्रीट हो जाता है, लेकिन अगर ये एक सेंटीमीटर कहा जाता है कि एक सेंटीमीटर तक का है, यानी अगर एक नाखून के बराबर तक का है, तो इसका ट्रीटमेंट आप दवाइयों से करवा सकते हो। लेकिन अगर उससे बड़ा है साइज़ में तो उसके बाद आपको इसको सर्जरी ही करवानी पड़ती है, तो इसको ऑपरेट करके ही ठीक किया जाता है। तो जो भी रीज़न है, हमने उसके जो रीज़न हो सकते हैं, आपको स्कार के ऊपर lumps लगते हैं, दाने लगते हैं, फूला हुआ सा लगता है, उसके हमने जो रीज़न डिस्कस किए हैं उसमें अगर जब तक लंप आपको पेनलेस है, आपको कोई पेन नहीं फील होता है हाथ लगाने में, स्मूथ है, सॉफ्ट है, आपके स्कार के आसपास आपको किसी तरह का कोई दर्द नहीं है, कोई इरिटेशन नहीं है, तब तक वो नॉर्मल है, टाइम के साथ अपने आप हील हो जाता है। अगर हील नहीं भी होता है, जैसे हमने सेकंड पॉइंट डिस्कस किया कि आपकी बॉडी स्कार टिश्यू ज़्यादा प्रोड्यूस करती है, तो वो lumps वहाँ रह जाते हैं या Collegen कभी-कभी वहाँ बिल्डअप हो जाता है जो वैसे ही रह जाता है, तो ये हार्मलेस है। लेकिन अगर आपको हल्का सा भी कोई दाना है और उसमें दर्द है और पीरियड के आसपास ये दाना बढ़ जाता है साइज़ में, ये ज़्यादा पेन होता है, तब आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना है। सो होप ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, थोड़ी सी भी हेल्प हुई है, तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और लाइक के साथ आपको नीचे एक लाल बटन दिखाई दे रहा होगा, उसे ज़रूर प्रेस कीजिए ऐसी ही और वीडियोज़ देखने के लिए। Thank you for watching.